Hello everyone, welcome back to Scholars Chemistry. अब हमने क्या किया था, लास्ट हम कनकेव मिरर की इमेजेस फॉर्म देख रहे थे, रे डायग्राम्स कर रहे थे, उसी की एक टेबल है मैंने जो यहाँ बनाई हुई है। ये टेबल मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ स्टडी करेंगे, उसके बाद हम वापस जाएंगे कन्वेक्स मिरर पे। तो देखो हमने क्या कहा था, position of object at infinity हो तो इमेज एट फोकस बनती है, highly diminished and real and inverted. ऐसे ही अगर position of object at C हो तो इमेज बनती है between F and C, diminished again real and inverted, और ऐसे ही बाकी सारे केस करे थे। अब समझने वाली बात यह है कि सिर्फ एक ऐसा केस है जहाँ पे हमारी इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट बन रही है, बाकी आपको दिख रहा होगा कि सारे केसेस में इमेज कैसे बन रही है, रियल एंड इन्वर्टेड। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ देखो, कभी कभार जब ये रे डायग्राम्स बना रहे होते हैं ना, हमें सब कुछ सही आता है, लेकिन कभी कभार रे डायग्राम्स गलत हो जाते हैं। अक्सर एग्जाम्स में ऐसा होता है। वो क्यों होता है? क्योंकि हमें टेबल नहीं लर्न होती। टेबल क्यों नहीं लर्न होती? क्योंकि एक एक चीज़ मुश्किल हो जाती है लर्न करना। तो एक शॉर्टकट तरीका बताऊंगी जैसे टेबल आपको जल्दी लर्न हो जाएगी और आपके रे डायग्राम्स कभी गलत नहीं होंगे। देखो, जब position of object at infinity है, है ना, इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ बन रही है? एट एफ, ठीक है बात। अब उल्टा केस, जब ऑब्जेक्ट एट एफ है, जब ऑब्जेक्ट एट एफ है तो इमेज कहाँ बन रही है? इमेज बन रही है एट इन्फिनिटी, उल्टा हो गया, ठीक है। तो एक आपका लर्न हो गया, एक से दो लर्न हो गए। अब वापस देख लो, जब बियॉन्ड सी ऑब्जेक्ट है तो इमेज कहाँ बन रही है? बिटवीन एफ एंड सी, ठीक है। और उल्टा केस, जब between F and C object है तो इमेज कहाँ बन रही है? बियॉन्ड सी। अगेन उल्टा केस, एक लर्न किया, दोनों लर्न हो गए, सेम सेम बात है ना। उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट सी पे हो तो इमेज तो सी पे ही बनेगी, कहानी खत्म, सेम जगह पे बनेगी, ठीक है। और ये हमारा एक एक्सेप्शन है जिसमें इमेज हमारी वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है, सिर्फ एक केस। क्यों वर्चुअल एंड इरेक्ट बनती है? क्योंकि हमारा जो केस है इसमें पोजीशन ऑफ इमेज कहाँ है? बिहाइंड द मिरर है, ठीक है। तो जब बिटवीन पी एंड एफ हो तो position of image behind the mirror, तो हमारी इमेज कैसे बनेगी? वर्चुअल एंड इरेक्ट। और बाकियों का मैंने केस समझा दिया। अब बात आई ये कैसे करोगे, जब रे डायग्राम्स बनाएंगे ना तो अपने आप ये समझ आ जाएगा इमेज डिमिनिश दिख रही है या एनलार्ज दिख रही है या हाईली डिमिनिश दिख रही है, वो अपने आप क्लियर हो जाएगा रे डायग्राम्स के बनाने से। कंफ्यूजन कहाँ आती है? रे डायग्राम जब हम बना रहे होते हैं सब कुछ सही होने के बावजूद भी आंसर सही नहीं आता, रे डायग्राम सही नहीं बनते। तो ऐसे ही बस ये दो तीन केसेस लर्न कर लो, सारे केसेस अपने आप लर्न हो जाएंगे, ठीक है। ये एक ईजी तरीका है, अगर पसंद आ जाए तो फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अब हम जाएंगे कनकेव मिरर और उसके हम रे डायग्राम समझेंगे। दो ही केसेस है, फटाफट कर लेंगे हम। So case one for convex mirror, जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे हो, when the object is at infinity, तो होगा क्या, लेट्स सपोज यहाँ पे कहीं ऑब्जेक्ट है, बहुत दूर है, ठीक है, ये बोर्ड के भी बहुत दूर है, इन्फिनिटी से कहीं रेज आ रही है, ठीक है, तो इन्फिनिटी से रेज आ रही है, हम रूल्स लगाएंगे अगेन सेम, अरे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है। क्या होगा for in the case of convex mirror, अगर एक पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है तो it appears to pass through focus, तो ये जाएगी कहाँ, इस तरफ, एरो इधर दिखाना है, लेकिन it appears to pass through focus, तो यहाँ पे पॉइंट करता दिखाना है। ऐसे ही अगेन यहाँ पे एक पैरेलल रे जा रही है तो क्या होगा, again it will appear to pass through focus, तो एरो यहाँ दिखाना है लेकिन यहाँ अपीयर दिखानी है, ठीक है। जहाँ दो रेज मिलती है वहाँ पे हमारा इमेज फॉर्म होती है। तो यहाँ इमेज कहाँ फॉर्म हुई, एट फोकस, मतलब पहला केस समझ लिया, जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे हो तो इमेज कहाँ फॉर्म होएगी, फोकस पे। Image would be formed at focus. Nature of image क्या है, यहाँ दिख रहा है, एफ पे फॉर्म हुई है, डिमिनिश्ड इमेज है, highly diminished image, point, point size, point size image form हुई है। साथ में क्या है इसका नेचर, क्योंकि लेफ्ट साइड इमेज फॉर्म हुई है तो हम बोलेंगे कि image formed is virtual and erect. तो ये हमारा फर्स्ट केस था। सेकंड केस पे आते हैं हम, सेकंड वाला केस। सेकंड केस है when the object is between infinity and pole. तो लेट्स सपोज यहाँ पे कहीं ऑब्जेक्ट बना दिया, कहीं भी इधर कहीं भी बनाना है बट लेफ्ट साइड रखना है ऑब्जेक्ट, ठीक है, किसी भी पॉइंट पे रख दो, यहाँ रख दो, यहाँ रख दो, कहीं भी सेम जगह, बिटवीन इन्फिनिटी एंड पोल, ये हमारा पोल रहा, ठीक है। अब क्या है, वापस सेम लॉज लगाएंगे, अरे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस क्या होगा, it appears to pass through focus. तो ये हमारी पहली रे कहाँ जा रही है, इधर फोकस पे मीट कर रही है। सेकेंड पॉइंट पे क्या बोलेंगे हम, और कोई भी रूल लगा लो, ये वाला लगा लो कि अ रे पैरेलल, अब a ray passing through the pole will bend obliquely, तो आप ये वाला रूल भी लगा सकते हो, पासिंग थ्रू पोल। हमने चार पढ़े थे, कोई भी दो लगा लेने हैं, ठीक है। तो ये बेंड ओब्लिकली। तो अब क्या करेंगे, ये वाली लाइन को हम एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है, बैक साइड एक्सटेंड कर देंगे क्योंकि इमेज बनानी है। हमने क्या देखा कि जब दो, दो रेज मीट करती है वहाँ पे हमारी इमेज फॉर्म होती है। इस बार इमेज इस पॉइंट पे फॉर्म हो रही है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि image is form between P and F. तो image is form between P and F. Nature of image क्या है, अगेन साइज से छोटी है तो मैं बोल सकती हूँ डिमिनिश्ड इमेज है, और क्योंकि राइट हैंड साइड पे बनी है तो मैं ये भी बोल सकती हूँ कि जो इमेज फॉर्म्ड है वो हमारी क्या है, वर्चुअल एंड इरेक्ट। वर्चुअल है क्योंकि राइट साइड पे बनी है और इरेक्ट है वो आपको दिख भी रही है, ठीक है। तो ये हो गई characteristics of the image formed. हमने दो ही केसेस स्टडी करने हैं, इसके बाद और कोई केस पॉसिबल ही नहीं है। और कहाँ रखोगे, ठीक है, यहाँ रखोगे तब भी सेम बात है, तब भी यही बनेगा, कहीं भी पॉइंट पे रखोगे ऑन द राइट साइड तो भी इमेज पी एंड एफ के बीच में ही बनेगी, आप कोशिश करके देख सकते हो। तो ये दो ही केसेस हैं, दोनों केसेस में हमारी इरेक्ट इमेज बन रही है और दोनों केसेस में डिमिनिश्ड इमेज बन रही है। अब यूजेस पढ़ लेते हैं, uses of concave as well as convex mirrors. So uses of concave mirrors. अब कनकेव मिरर कहाँ यूज़ होएंगे, वो उन उन जगह पे यूज़ होएंगे जहाँ पे जो रे ऑफ लाइट्स हैं उनको हमको डिस्पर्स करना हो या फिर एक जगह पे कॉन्सेंट्रेट करना हो। जैसे कि टॉर्चेस में हमने क्या किया, ब्राइट लाइट को दूर तक पहुंचनी चाहिए वो लाइट, हमने क्या यूज़ किया, कनकेव मिरर यूज़ किया, क्योंकि एनलार्ज इमेज किस में फॉर्म होती है, कनकेव मिरर में। और सर्च लाइट्स में भी दूर तक दिखाई देगा, सर्च लाइट दूर तक रेस फेंकेगी, अगेन कनकेव मिरर।
ऐसे समझ लेना है, हमें लर्न नहीं करनी ये चीज़ें, हमें समझ के करना है, ठीक है, ताकि कॉम्पिटिटिव में भी ये चीज़ आए तो हम एग्जैक्टली नया क्वेश्चन देख के भी बता दें कि वहाँ कनकेव मिरर यूज़ होगा या कन्वेक्स मिरर, ठीक है। तो जहाँ लाइट डिस्पर्स हो रही है, ठीक है, ए, ए, जो इमेज फॉर्म हो रही है वो बड़ी हो रही है, तो वहाँ वहाँ नेचुरली हमारा कनकेव मिरर यूज़ होगा, क्योंकि कन्वेक्स मिरर में तो दो ही केसेस थे, दोनों में छोटी इमेज फॉर्म हुई थी, ठीक है। व्हीकल हेडलाइट्स, लाइट्स अगेन जो व्हीकल्स के आगे लाइट लगी होती है दूर तक रेस पहुंचाने के लिए, एनलार्ज इमेज फॉर्म हो सकती है, कनकेव मिरर यूज़ होगा। Dentist use it, dentist again इसी काम के लिए यूज़ करते हैं, आपके टीथ की जो एनलार्ज इमेज है उसको देखने के लिए हम यहाँ क्या यूज़ करेंगे, again concave mirrors. Solar furnaces, ये आप क्या पढ़ोगे, आप आगे चैप्टर में पढ़ोगे सोलर फर्नेसेस क्या है। आपने बहुत बड़े-बड़े सोलर सेल्स जो होते हैं, तो आपने क्या करना होता है, लाइट को, सनलाइट को एक पर्टिकुलर जगह पे फोकस करना होता है, ठीक है। क्योंकि हमें लाइट को एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस करना है, तो यहाँ पे क्या यूज़ होंगे हमारे कनकेव मिरर्स। दो चीज़ें समझा दी, या लाइट को बहुत ज़्यादा डिस्पर्स करना है या एक पॉइंट पे फोकस करना है, तो हमारे कनकेव मिरर ही यूज़ होंगे, ठीक है। Next is use of convex mirrors. Convex mirrors use होते हैं एज रेयर व्यू मिरर्स। जब आप व्हीकल्स के साइड वाला मिरर देखते हैं, लेफ्ट साइड राइट साइड एक मिरर होता है, वो होता है उसमें कन्वेक्स मिरर। ध्यान से देखना, उसमें ना एक चीज़ लिखी होती है छोटी छोटी, that images in, uh, in this mirror are much closer, objects in this mirror are much closer than they appear. अगर आपने देखा, ऑब्जर्व किया हो तो लिखा होता है। उसका मतलब क्या है कि लेट्स सपोज एक, अ, व्हीकल है, ठीक है, मेरे बहुत पीछे एक व्हीकल है, तो मैं साइड व्यू मिरर, जो साइड वाला मिरर है उससे देखूंगी व्हीकल पीछे, वो बहुत पास होगा लेकिन मुझे दूर दिखेगा। रीज़न इज, लेट्स सपोज मैंने यहाँ बना दिया, वो, अ, जो व्हीकल है वो इस पॉइंट पे है, ठीक है, मुझे कहाँ दिख रहा है, वो इस पॉइंट पे दिख रहा है। क्यों? क्योंकि जो वर्चुअल इमेज फॉर्म, इस केस में वर्चुअल इमेज फॉर्म होएगी, क्योंकि हमने पढ़ लिया कन्वेक्स मिरर्स वर्चुअल इमेज ही फॉर्म करते, क्योंकि इरेक्ट इमेज भी चाहिए। सोचो आपको इन्वर्टेड इमेज मिले, क्योंकि ये क्या है, मोस्टली इन्वर्टेड इमेज देता है, सिर्फ एक केस में इरेक्ट इमेज देता है, तो हमें क्या चाहिए, इरेक्ट इमेज चाहिए। पीछे वाले व्हीकल की उल्टी इमेज का क्या करेंगे हम, ठीक है। तो क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि इरेक्ट इमेज मिलती है। दूसरी, ये क्यों लिखा होता है image formed are much closer than they appear, क्योंकि ये डिमिनिश्ड इमेज फॉर्म करता है। याद करो हमने बोला था कन्वेक्स मिरर के जो दोनों केसेस है, दोनों केसेस में डिमिनिश्ड इमेज फॉर्म हो रही है, है ना। क्योंकि डिमिनिश्ड इमेज फॉर्म हो रही है तो एक्चुअल में ऑब्जेक्ट छोटा दिख रहा है, छोटे दिखने की वजह से क्या हो रहा है, वो हमें लग रहा है बहुत दूर है, क्योंकि दूर वाली चीज़ छोटी दिखती है, लेकिन एक्चुअल में वो बहुत पास होता है, इसलिए ये चीज़ लिखी होती है। तो यहाँ पे रेयर व्यू मिरर्स में ये यूज़ करते हैं। दो रीजंस होते हैं इसके, क्योंकि हमें, क्योंकि ऑब्जेक्ट्स छोटे दिखते हैं तो ज़्यादा एरिया कवर हो जाता है, सब, सब छोटे-छोटे ऑब्जेक्ट्स दूर तक दिख सकते हैं, तो ज़्यादा एरिया कवर कर लेते हैं, पीछे तक का ट्रैफिक हमें दिखाई दे जाता है। दूसरी चीज़, क्योंकि इमेज फॉर्म्ड इसमें वर्चुअल और इरेक्ट होती है, इसलिए हम ये यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें इरेक्ट इमेजेस चाहिए होती हैं, ठीक है। तो ये दो रीजंस हैं हम कनकेव मिरर्स क्यों यूज़ करते हैं in rear view mirrors, and these are all about convex concave mirrors and these are about convex mirrors. Next time हम रिफ्रैक्शन से स्टार्ट करेंगे topic. Until then take care everyone. अगर वीडियो पसंद आए तो do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much, have a nice day.